तो आज मैं रात को ये वीडियो बना रहा हूं एक छोटा सा पॉइंट क्लियर करने के लिए जो टाटा पंच मेरे पास है इसमें एक मैं काफी दिन से देखता रहता हूं रीवी बगरा निकालता रहता हूं वीडियो तो आप सब्सक्राइब करते रहें मैं जैसे जैसे यूज करता जा रहा हूं इसका मेरे को negative points मतलब negative points कम है positive points तो बहुत ज्यादा है तो मैं छोटे-छोटे points मेरे को जो problem लग रही है वो मैं discuss करता रहता हूँ तो आप भी comment करके बताते रहे हैं आपको ये point ठीक लगती है क्या तो जैसे मैं अभी बात करता हूँ cabin की light की आप देख रहे हैं यहाँ पर जो cabin की light है वो इसकी light बहुत बढ़ी है काफी बढ़िया light देती है मतलब पूरे cabin में आगे की तरफ पूरी रोशनी हो जाती है मतलब अच्छे से लेकिन जो पीछे वाला area है वहाँ पर इन्होंने कुछ भी नहीं दे रखा जैसे कि आप देख रहे हैं मतलब यहाँ का अगर मैं दिखाता हूं तो यह जैसे front से है यहाँ पर मैं इसको on off करने का यह बढ़िया है यह लेकिन यह काफी confusing होता है डोर जब तक बंद नहीं होंगे और नहीं रहता दिन में भी problem देता है तो इसको यह थोड़ा है problem इसका बहुत लोगों ने बताया है लेकिन यहाँ पर आप देखते हैं पूरी लाइट आपको दिखेगी यह देखिए कैबिन में यहाँ पर आप कुछ रखा हुआ है तो पूरी लाइट आ रही है जैसे कि आप देख रहे हैं क्लियरली दिख रहे हैं हमें आपे glove box में भी एक light द लेकिन मैं इसको चेंज कराऊंगा LED में वाइट LED में आगे काफी बढ़िया इसका light रहता है लेकिन आप आप देख सकते हैं पीछे की तरफ आपको यहाँ पर कुछ निवाइस का यहाँ पर मैंने phone से on किया है अब आपको दिख रहा है और अगर मैं इसको off करता हूं तो द बहुत प्रोब्लम आती है इस तीज से तो मेरा यही पॉइंट था फ्रेंट में ठीक है बहुत बढ़िया है लेकिन या तो वो फ्रेंट वाली या पे सेंटर में दे देते तो और अच्छा रहता यह एक मेरा इसका पॉइंट है आला कि जो भी है वो ठीक है मतलब ऐसा नही बहुत लोग के कमेंट आते हैं कि सर बुक कर दिया है कोई प्रोब्लम दनी है तो मैं यही कहना चाहूँगा कि बाई प्रोब्लम कुछ भी नहीं है गाड़ी आपने मन बना लिया है तो गाड़ी वर्थित है वैली फॉर मनी है यह डिपेंड करता है आपके लिए कौन सा व इतना ही था वीडियो में सब्सक्राइब कर दीजिये चैनल को और कमेंट करके बताएं वीडियो में क्या आपको अच्छा लगा और क्या आपके साथ भी प्रोब्लम आ रही है क्या